चमक सबको नजराती है और अंधेरा कोई देख भी नहीं पाता उगते हुए सूरज को सभी नमस्कार करते हैं लेकिन डूबते हुए सूरज पर कोई ध्यान भी नहीं दे पाता जिन्दगी चाहे एक दिन की हो या चार दिन की उसे ऐसे जीओ जैसे जिन्दगी तुम्हें नहीं जिन्दगी को तुम मिले हो जिन्दगी से परेशान मत हुआ करो उपर वाले ने सब को खूप सूरत बनाया है किसी को अच्छी सूरत देकर तो किसी को अच्छा दिल देकर किसी के पुरे वक्त में अगर आप उसका साथ देते हैं तो यकीनन ओआपको जिन्दगी में कभी नहीं भूलेंगे पानी मर्यादा तोड़े तो बिनास होता है और वाड़ी मर्यादा तोड़े तो सर्वनास होता है इसलिए वाड़ी को बीड़ा बनाए वाड़ी को बाड़ ना बनाए क्योंकि वाड़ी अगर बीड़ा बनेगी तो जीवन में संगीत होगा और बाड बनेगी तो जीवन में महा भारत होगा चार दिन है जिन्दगी हसे खुशी में काट ले मत किसी का दिल दुखा दैद सब के बाट ले कुछ नहीं है साथ जाना एक नेकी के सिवा कर भला होगा भला गाट में यह बाध ले कपड़े ब्यक्ति को ढाकते हैं और बात जीद ब्यक्तित्तों को इसलिए पहले बिचारें सोचें और समझें और फिर बोले लोगों में नादानिया भी कितनी कमाल की है अधेरा तो दिल में है और इंसान मंदिर जाकर दिया जला रहा है कुछ मिला और कुछ खोया भी कुछ साथ दिये और कुछ साथ होकर भी दूरिया बना लिये कुछ आये और कुछ आकर भी चल दिये इस जिन्दगी ने हमें बहुत कुछ दिया लेकिन कुछ छीन भी लिया और बहुत कुछ सिखा भी दिया जिन्दगी में जब भी कोई आपको अकेला छोड़ जाए तो उसकी जाने का गम मत करना जिन्दगी को इतना सुन्दर बना लेना जिससे की फिर उस सक्स की हिम्मत भी ना हो आपकी तरफ देख सके जब किसी इंसान के पास रहकर उसे खुसी ना दे पाओ तो उससे दूर हो जाओ सायद इसी में ओ खुस हो जाए फूलों की तरह मुस्कुराते रहिए भवरों की तरह गुनगुनाते रहिए चुप रहने से रिष्टे भी उदास हो जाते हैं कुछ उनकी सुनिये कुछ अपनी भी सुनाते रहिए जो आप के साथ बुरे हैं उनके साथ ना तो अच्छे बने और ना ही बुरे बने सिर्फ उनसे दूरिया बनाए रखें खुबसूरती हमेशा देखने वाले के मन में और नजरों में होती है वरना गलती निकालने वाले को तो ताज महल में भी कमी नजराती है नाराजगी जाहिर करने से बेहतर है रो लेना क्योंकि नाराजगी दूसरों को तकलीफ देता है जबकि आशु चुपचाप आत्मा से बेह कर हिरदय को सक्च करते हैं जिस रिस्ते में बार बार जुकना पड़े उस रिस्ते को हमेशा के लिए खत्म करके आगे बढ़ जाना ही बेहतर होता है रिस्ते और रास्ते तब खत्म हो जाते हैं जब पाओ नहीं दिल ठक जाते हैं पाओ में मोच आना कोई बड़ी बात नहीं पर दिल में खरोच आने से रिस्ते के नजरिये ही बदल जाते हैं पूछता है कोई मुझसे कि दुनिया में मुहबत बच्ची है कहां मुस्कुरा देती हूँ और तब याद आ जाती है मा हमेशा मुस्कुराते रहो जिन्दगी में टेंसन किसको कम है अच्छा या बुरा तो केवल रम है जिन्दगी का नाम ही कभी खुसी तो कभी गम है